तो दोस्तों, आज देखेंगे कुछ ऐसे स्मार्टफ़ोन के बारे में जो हाल ही में लॉन्च हो गए हैं या लॉन्च होने वाले हैं। देखेंगे इनके फीचर्स, क्वालिटी और परफॉर्मेंस के बारे में और देखेंगे इनकी फ़र्स्ट सेल कब है। तो मैं हूँ माई शर्मा और आप देख रहे हो माई क्रिएशन। तो वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट नई वीडियो आप तक पहुँच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं infinix ज़ीरो एट आई की। ये तीन दिसंबर को लॉन्च हो रहा है और इसमें वो सारे फीचर्स हैं जो एक बजट फ़ोन में होने चाहिए। और इसके फिजिकल फीचर्स की बात करें तो इसकी बैक साइड में एक क्वाड कैमरा दिया है जो कि स्क्वायर फॉर्म में है और इसके अंदर चार कैमरा मिलते हैं और साथ में मिलते हैं एक फ्लैश और इसका जो प्राइमरी कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का दिया है। और इसके फ्रंट कैमरा की बात करें तो इसमें in display dual selfie camera मिलता है। और इसकी प्रोसेसिंग की बात करें तो इसमें अपने को मिलेगा मीडियाटेक जी नाइनटी टी प्रोसेसर जो कि एक हाई परफॉर्मेंस गेमिंग प्रोसेसर है। इसकी मेमोरी की बात करें तो इसमें एट गीगाबाइट की रैम और वन ट्वेंटी एट गीगाबाइट की इंटरनल स्टोरेज मिलेगी। तो दोस्तों, इसके अलावा अभी तक इसकी और कोई डिटेल कहीं पर भी मेंशन नहीं की गई है, लेकिन दिसंबर 2020 का बहुत ही ज़बरदस्त मोबाइल होने वाला है। अब बात करते हैं motorola फ़ोन की। तो motorola के दो फ़ोन आने वाले हैं। पहला जो फ़ोन है वो है मोटो जी, जो कि एक 5G फ़ोन है और ये इंडिया का पहला फ़ोन है जिसमें Snapdragon 750G processor दिया है। इसकी लॉन्चिंग 30 नवंबर को हो चुकी है और इसकी जो फ़र्स्ट सेल है वो सात दिसंबर को दिन में बारह बजे है। और इसके बेसिक फीचर्स की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एमएच की बड़ी बैटरी मिलेगी 6.7 इंच की एचडी डिस्प्ले मिलेगी। और इसके कैमरे की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरे के साथ में एक फ्लैश मिलेगी। इसका जो प्राइमरी कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का है, 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा। और इसकी मेमोरी की बात करें तो इसमें सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और इसमें वन टी बी तक का मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और इसमें I P fifty two rated water repellent design मिलेगी जो इनसाइड और आउटसाइड दोनों तरफ से फ़ोन को प्रोटेक्ट करेगी। अब बात करते हैं इसकी कीमत की, तो इसकी कीमत वैसे तो इक्कीस हज़ार रुपये है, लेकिन H D F C bank इस पर हज़ार रुपये का डिस्काउंट दे रहा है, तो ये फ़ोन बीस हज़ार रुपये में पड़ेगा। तो अराउंड ट्वेंटी हज़ार में ये फ़ोन बहुत ही ज़बरदस्त है। इस फ़ोन में वो सारे फीचर्स हैं जो एक अच्छे फ़ोन में होने चाहिए। तो motorola का जो अगला फ़ोन है वो है motorola जी नाइन पावर। पाँच नवंबर को ये फ़ोन अनाउंस किया गया है और दिसंबर लास्ट तक इसकी पहली सेल आ सकती है। इसके बेसिक फीचर्स की बात करें तो इसमें 6.8 इंच की बड़ी डिस्प्ले मिलेगी, साथ में इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा मिलेगा। और इसके मेन कैमरे की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरा आएंगे, जिसका जो प्राइमरी कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का आएगा। इसकी मेमोरी और परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें फोर जी बी रैम मिलेगी, वन ट्वेंटी एट जी बी तक का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा, जिसमें पाँच सौ बारह जी बी तक का मेमोरी कार्ड लगा सकेंगे। और इसके प्रोसेसर की बात करें तो अभी तक इसका प्रोसेसर डिक्लेयर नहीं हुआ, लेकिन इसमें Snapdragon 662 processor आ सकता है। और इसकी डिजाइन की बात करें तो ये फ़ोन भी वाटर रिपेलेंट प्रूफ आएगा, जो फ़ोन को अंदर और बाहर दोनों तरफ से प्रोटेक्ट करेगी। और इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें छह हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलेगी, जिसके साथ में आएगा बीस वोल्ट का फास्ट चार्जर। और ये फ़ोन दो कलर में अवेलेबल होगा, ब्लू और सिल्वर। तो दोस्तों, इस फ़ोन में भी वो सारे फीचर्स मिलेंगे जो एक नॉर्मल फ़ोन में होने चाहिए। तो दोस्तों, कुछ ही समय पहले वीवो ने एक फ़ोन लॉन्च किया था वीवो वी ट्वेंटी, जो काफ़ी स्लिम और ज़बरदस्त कैमरा फ़ोन था। इसके बाद वीवो ने इसका प्रो वर्जन निकाला वीवो वी ट्वेंटी प्रो, जो कि एक 5G फ़ोन है और Snapdragon 765 processor इसको और ज़बरदस्त फ़ोन बनाता है। इसके कैमरा की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरा आते हैं। इसका जो प्राइमरी कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का है और इसमें 44 मेगापिक्सल के ड्यूअल फ्रंट कैमरा दिए हैं। इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.5 इंच की एमोलेड डिस्प्ले आएगी। इसकी बैटरी की बात करें तो 4000 हज़ार की बैटरी के साथ में आएगा और इसके साथ में आएगा 33 वोल्ट का फास्ट चार्जर। ये एक 5G फ़ोन है और इसमें ड्यूल सिम 5G नेटवर्क मिलेगा। इसकी डिज़ाइन की बात करें तो इसमें 7.49 mm का स्लिम डिज़ाइन मिलेगा और पीछे की साइड में मेट ग्लास डिज़ाइन मिलेगी, जिस पर किसी भी प्रकार का कोई भी स्क्रैच नहीं आएगा। इसकी मेमोरी की बात करें तो इसमें एट जी रैम और वन ट्वेंटी एट की इंटरनल स्टोरेज मिलेगी। तो दोस्तों, ये फ़ोन लॉन्च हो चुका है और फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। बात करते हैं इसकी कीमत की तो इसकी कीमत तीस हज़ार रुपये है और फ्लिपकार्ट अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड पर पाँच हज़ार रुपये तक की छूट दे रहा है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ऑफ़र मिल रहा है। तो दोस्तों Snapdragon 765 processor के साथ एक ज़बरदस्त गेमिंग एक्सपीरियंस होने वाला है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं पोको फ़ोन की। तो पोको लेकर आ रहे हैं पोको एम थ्री फ़ोन। इसकी अनाउंसिंग नवंबर में हो चुकी है, लेकिन इसकी लॉन्चिंग डेट कब है ये अभी तक फाइनल नहीं हुआ है। तो दोस्तों, लीक के आधार पर इसके फीचर्स की बात करते हैं तो इसमें ट्रिपल कैमरा मिलने वाले हैं और इसका जो प्राइमरी कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का मिलेगा। 6000 हज़ार की बड़ी बैटरी, फोर जी बी रैम और Snapdragon 662 processor मिल सकता है। और इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.53 इंच की एच डिस्प्ले मिलेगी। और इसके वेरिएंट की बात करें तो इसमें दो वेरिएंट अवेलेबल होंगे, चार जी बी चौंसठ जी बी और चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी और साथ में आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। बात करते हैं इसकी लुकिंग की तो इसकी लुकिंग M2 फ़ोन से काफ़ी अलग है। तो दोस्तों, ये भी एक बजट फ़ोन होने वाला है। तो अगला फ़ोन है टेक्नो पोवा, ये एक स्टार्टिंग बजट फ़ोन होने वाला है। चार दिसंबर को फ्लिपकार्ट पर दिन में बारह बजे ये लॉन्च होने वाला है और मिड दिसंबर तक इसकी फ़र्स्ट सेल देखने को मिलेगी। इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें 6.8 इंच की एचडी डिस्प्ले मिलेगी और इन डिस्प्ले 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। और इसके मेन कैमरा की बात करें तो इसमें क्वाड कैमरा आएगा और इसका जो प्राइमरी कैमरा है वो 13 मेगापिक्सल का है। 6000 हज़ार की बड़ी बैटरी आएगी जिसके साथ में आएगा 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर। और इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें मीडियाटेक जी एट्टी प्रोसेसर मिलेगा जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है और बहुत ही स्मूथ परफॉर्मेंस होने वाली है। बात करते हैं इसकी मेमोरी की तो इसमें सिक्स जी बी रैम मिलेगी और एक सौ अट्ठाईस जी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। तो दोस्तों, इसका कैमरा थोड़ा कम है, बाकी सारे फीचर्स ज़बरदस्त हैं। तो दोस्तों, इनके अलावा Realme Realme 7 का 5G वर्जन लॉन्च कर रहा है जो ज़बरदस्त होने वाला है। तो दोस्तों, दिसंबर में बहुत सारे 5G फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं जो बजट फ़ोन होंगे, बीस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में होंगे। तो दोस्तों, ये थे कुछ स्मार्टफोन जो हाल ही में लॉन्च हो चुके हैं या लॉन्च होने वाले हैं। इसके अलावा हमारे कोई डिटेल मिस हो गए हो या आपके पास कुछ नया फैक्ट हो इस वीडियो के बारे में तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और अपने आसपास साफ सफाई रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।